डॉक्टर रशीद, आप बताएँ कि होम्योपैथी जो है वस्तुतः क्या विज्ञान है और ये कितना कारगर होता है मानव की देह पर?
जी, ये भी एक वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति है जो कि जर्मनी से जनरेट हुई और अभी इंडिया में वर्ल्ड वाइड होम्योपैथी प्रैक्टिस की जा रही है। और वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति में इसके सबसे जो बेनिफिट्स है ये है कि इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, इसको लेना बहुत ही इसको इजी रहता है। बच्चों में एवं सभी में इसकी बीमारी में, सभी तरह की बीमारियों में ये प्रभावी रहता
डॉक्टर रशीद, ये आम धारणा है कि होम्योपैथी का मतलब मीठी गोलियाँ, और मीठी गोलियाँ दरअसल क्या कर पाएँगी, इस पे लोगों को संदेह रहता है।
है। जी हाँ। जी हाँ, तो ये जो चीज़ है बिल्कुल सब लोगों में ऐसा रहता है, लेकिन जब कोई व्यक्ति ये इसको लेता है तभी वो इस चीज़ को जान पाता है। तो अभी ऐसा सीन नहीं है। मैं खुद ही जब इस ब्रांच में जब मैंने ज्वाइन किया था तो हम भी खुद कहते थे कि यार ये छोटी गोलियों से क्या होगा, आज लेकिन ऐसा नहीं है। ये दवाइयाँ बहुत ही प्रभावी रहती है और ये सभी तरह की एक्यूट बीमारियाँ, क्रोनिक बीमारियाँ, सभी तरह की बीमारियों में प्रभावी रहती है।
बताएँ कि होम्योपैथी के रिजल्ट्स किस किस बीमारी में या किन किन रोगों में ज्यादा कारगर होते हैं?
जी, ये तरह मुख्यतया ये सामान्य तरह सभी प्रकार की सामान्य बीमारियाँ, सर्दी, जुकाम, खांसी, चर्म रोग, स्किन डिजीज, एलर्जिक डिजीज, इन सभी तरह की जो ब्रांचेज है सभी में प्रभावी रहती है। और आजकल ये मेनली ऑर्थोपेडिक में है ना, जोड़ों के दर्द में और ऐसी जो बीमारियाँ ऑटो इम्यून डिजीज, इनमें भी होम्योपैथी बहुत ही प्रभावी है।
ये बताएँ कि बतौर विज्ञान या बतौर मेडिकल साइंस होम्योपैथी ने जन्म के बाद अब तक क्या क्या विकास किया है और इसमें क्या कुछ नई चीजें जुड़ी हैं या वे पद्धतियाँ जो हैनीमन के समय से थी वे ही अभी चली आ रही हैं?
जी नहीं, इसमें बहुत ही अभी जो एडवांसमेंट बिल्कुल इसमें जारी है, इसमें रिसर्च वर्क बहुत जारी है। सभी प्रकार की नई से नई बीमारियों में इसका सफल इलाज पाया गया है। अभी कोविड के अंदर भी होम्योपैथी बहुत प्रभावी रही है और इसमें हमारी जो दवाइयाँ हैं वो इम्यून बूस्टर के रूप में काम में की जाती है। और अभी बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस वगैरह जो है इंडिया में गवर्नमेंट की तरफ से आयुष डिपार्टमेंट के अंदर आती है, जो कि है ना गवर्नमेंट इसमें देखरेख कर रही है और इसका इलाज है ना सभी बीमारियों में इसका इलाज रहता है।
डॉक्टर रशीद बताएँ कि होम्योपैथी में बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जो चिकित्सक होता है वो कई बार बहुत सारे प्रश्न पूछता है और लंबे चौड़े क्वेश्चनेयर भी होते हैं। ये प्रश्न क्यों पूछे जाते हैं और क्या इन प्रश्नों से मरीज के इलाज में सुविधा होती है?
हाँ जी हाँ, ये प्रश्न बेसिकली होम्योपैथी में इसको केस टेकिंग कहा जाता है, जो कि दूसरी और पद्धतियों में भी रहता है, लेकिन होम्योपैथी में हमें पेशेंट को जानने के लिए, उसके लक्षण जानने के लिए, उसकी बीमारी, उसकी दवाई को हमें ढूँढने के लिए उनकी सब उनसे पूछना जरूरी रहता है। जैसे कोई भी अगर बीमारी है, जैसे सामान्यतः अगर बुखार भी है तो हमें उसको सिम्टम्स पूछने होते हैं कि भाई बुखार कितने दिन से क्या है, इसके साथ भी क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए विस्तृत जो आप पूछते हैं, वो हमें मेडिसिन को सेलेक्ट करने के लिए हम उससे पूछते हैं।
डॉक्टर रशीद बताएँ कि होम्योपैथी में जो आप दवा देंगे वो सब्जेक्टिव होगी, व्यक्ति विशेष की होगी, या आप कोई आदमी खांसी की समस्या लेकर आया तो एक व्यक्ति आया उसे भी वही दवाई देंगे, दूसरा आया उसे भी वही दवाई देंगे, या ये व्यक्ति विशेष के हिसाब से अलग अलग होती है?
जी नहीं, ये बिल्कुल ये सब ये मेडिसिन है, हर एक रोग के लिए, हर एक व्यक्ति के लिए अलग अलग दवाई रहती है। इसमें होम्योपैथी में इसी को हम लोग टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स बोलते हैं। तो जब कभी भी कोई भी मरीज आता है, कोई बुखार का एक मरीज है, कोई बुखार का दूसरा मरीज है, तो उसके अगर लक्षण उसके अलग है तो उसकी दवाइयां भी अलग रहेगी।
डॉक्टर रशीद, कोविड 19 का जो संकट इस वक्त मौजूद है और वो चिकित्सा विज्ञान के सामने भी एक तरह का चैलेंज है, बताएँ कि होम्योपैथी में इस चैलेंज को कैसे स्वीकार किया गया है और क्या क्या चीजें खोजी गई हैं?
इसमें हमारी मेनली एक प्रोसेस है जिसको हम बोलते हैं जीनस एपिडेमिकस। उस पे कोई भी जो क्षेत्र है जहां पर कोई रोग फैला हुआ है तो उसमें रोगियों के लक्षण को इकट्ठा किया जाता है, उनको सबको इकट्ठा करके उनके लक्षणों को देखकर एक दवाई का चयन किया जाता है जिसको हम लोग जीनस एपिडेमिकस बोलते हैं। वही दवाई जो सब लोगों को इस रोग के लक्षणों को कवर करती है, वही दवाई सब लोगों में एक इम्यून बूस्टर इम्यूनिटी के लिए एक प्रिवेंटिव के रूप में भी दी जाती है जो रोगों से बचाती है। इसी में हमारी होम्योपैथिक जो गवर्नमेंट से आर्सेनिक एल्ब जो ड्रग है वो दी जा रही है जो कि इस रोग से बचाव में लाभकारी रही है।
ये जो आप बताते हैं ड्रग, इसका निर्माण कैसे होता है और क्या किसी विशेष परिस्थितियों में ही इसका निर्माण होता है?
जी, ये हमारे होम्योपैथी में we have list of drugs जो कि अलग अलग सोर्स से प्राप्त होती है। वो हमारी है ना प्लांट किंगडम से होती है, नेचुरल किंगडम, एनिमल किंगडम से, मिनरल से, कई तरह के सोर्सेज है। और तो यही आर्सेनिक जो ड्रग है ये बहुत सारी एलर्जी डिजीज में, स्किन डिजीज में और कई बीमारियों में भी लाभकारी रही है और हम इसका प्रयोग करते हैं। और यही आर्सेनिक जो ड्रग है यही कोरोना कोविड में बचाव के रूप में हम लोग दे रहे हैं।
डॉक्टर रशीद बताएँ कि भारत में बहुत सारी चिकित्सा पद्धतियां वैकल्पिक चिकित्सा के रूप में इस्तेमाल की जाती हैं, जिनमें आयुर्वेद भी शामिल है। तो आयुर्वेद और होम्योपैथी, इन दोनों में कुछ समानताएं हैं या ये दोनों बिल्कुल अलग अलग तरीके से काम करती हैं?
जी, बेसिकली ये साइंस जो है होम्योपैथी, ये सिमिलिया है ना, सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंटर, ये इसका मूल सिद्धांत है। इसी तरह आयुर्वेद में वात पित्त कफ पद्धति बेसिक जो मायाजम है रोग के वो माने माने जाते हैं। तो मूलतः ये बेसिकली है ना नेचर्स लॉ के ऊपर ये रहे बेस्ड है। तो दोनों में बहुत सी समानता है और दोनों में दवाइयों का यही फायदा है कि इनके साइड इफेक्ट नहीं रहते। होम्योपैथी इजी है लेना में, इनमें कई बार कोई बच्चे भी है, बूढ़े भी है, इजीली ले सकते हैं। तो हमारी दवाइयों में यही फायदा है।
डॉक्टर रशीद, ऐसा कहा जाता है कि होम्योपैथी में दरअसल जो आपको रोग है उसी रोग के सिम्टम पैदा किए जाते हैं, जैसे लोहे को लोहा काटता है, इसी तरह की कुछ प्रक्रिया इसमें होती है। इस बात में कितनी सच्चाई है?
जी, बिल्कुल सही कहते हैं। हमारी मेडिसिन जो है होम्योपैथी के, हमारे जो मास्टर हैनीमैन थे, वो फ़र्स्ट पे एक बार मेडिसिन की कुछ बुक्स में ट्रांसलेशन कर रहे थे। तो उन्होंने हमारी एक मेडिसिन है सिनकोना, तो उन्होंने सबसे पहली बार उन्होंने खुद पर ली थी। उन्होंने जब वो दवाई ली तो उन्होंने देखा कि जो वो दवाई लेने के बाद में उनको कुछ बुखार के लक्षण पैदा हुए, है ना, मलेरिया के लक्षण पैदा हुए। तब उन्होंने देखा कि भाई इससे ऐसे क्यों लक्षण पैदा हुए। तभी उसी वक्त से इसका मूल सिद्धांत उन्होंने इसका खोजा, जिससे होम्योपैथी की खोज हुई। तो इसमें यही है कि अगर वही जो चीज, जो मेडिसिन है, अगर लो डोज में दी जाए तो वो बीमारियों को भी ठीक करती है। जैसे अगर अपन कोई कोई भी एक रोग की अगर बात करते हैं तो वही लो डोज में अगर बॉडी में अगर देते हैं, जैसे वैक्सीनेशन जो रहते हैं उनकी बेस्ड भी होम्योपैथी पर ही है कि लो डोज बॉडी में जब जाते हैं तो वो एक इम्यूनो मॉडुलेशन इम्यूनिटी के थ्रू हमें ठीक ठीक करते हैं।
एलोपैथी या ये जो चिकित्सा पद्धतियाँ हैं जो त्वरित गति से काम करती है, ऐसे में होम्योपैथी और दूसरे जो वैकल्पिक चिकित्सा के स्वरूप हैं जो शायद धीरे काम करते हो, तो वो कितने कारगर रह गए हैं?
जी। जी। जी, ये वैसे होम्योपैथी में भ्रांति है कि होम्योपैथी लेट काम करती है। वैसे हमारे पास में जो मरीज है सबसे लास्ट पे आता है, वो सब जगह जब थक जाता है तब होम्योपैथ डॉक्टर के पास आता है और वो बीमारी को कई बार बहुत बढ़ा करके लाता है। तो ऐसी कोई भी क्रोनिक डिजीज होती है उसमें कोई भी पद्धति से इलाज अगर लेते हैं तो उसमें भी वक्त तो लगता है। तो ऐसा नहीं है कि होम्योपैथी धीरे असर करती है। जैसे कोई भी एक्यूट डिजीज है ना, डायरिया, वोमिटिंग, जो फीवर है, तो वो पेशेंट जल्दी ठीक होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो लंबे समय में उनमें अच्छा दवाई असर करेगी, ऐसा बिल्कुल ये भ्रांतियाँ हैं।
डॉक्टर रशीद, जाते जाते थोड़ी सी कोविड 19 की बात ये बताएँ कि कोविड 19 का एक तरह से टीका तो अभी नहीं खोजा गया है और इस बीमारी ने, इस वायरस ने बहुत सारे लोगों को परेशान किया है। होम्योपैथी इस वायरस से कैसे डील कर रही है?
इसमें सबसे पहले तो देखिए हमें एक डिस्टेंसिंग वो सबसे मस्ट है, हमें दूरी बनाए रखना है। हमें मेन मास्क के लिए कहा है कि यही एक वैक्सीन है, यही अभी जो बचाव, अपना जो बचाव अगर हम करेंगे तो वही इसका इलाज है। जब तक इसका वैक्सीन नहीं अगर आ, आ रहा है तो हमें ये खास चीजों का ध्यान रखना है। हमें सैनिटाइजेशन इसका ध्यान रखना है, हमें बाहर जरूरत है तो ही जाना है, भीड़ भाड़ में जाने से बचना है। और हमारी होम्योपैथी की मेडिसिन आर्सेनिक एल्ब जो ड्रग है वो इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में अपन ले सकते हैं, जो कि हमें तीन दिन तक खानी रहती है मॉर्निंग में, सवेरे के वक्त में। तो ये गोलियों के रूप में ले सकते हैं, ये लिक्विड के रूप में ले सकते हैं, जो अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाती है और अपन की रोग प्रतिरोधकता को बढ़ाती है।
डॉक्टर रशीद, वे उदयपुरवासी जो इस फिट उदयपुर प्रोग्राम को सुन रहे हैं, उन्हें बताएँ कि कैसे वे फिट रहें और उनको चिकित्सक तक जाने की ज़रूरत न पड़े?
जी, एक तो सबसे पहले अपना जो रूटीन है, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन, आजकल यही सबसे ज़्यादा बीमारी का मेन कारण है। अगर जो व्यक्ति सवेरे जल्दी उठता है, सवेरे उठकर अपना रूटीन सही रखे, वो मॉर्निंग वॉक करे, वो थोड़ा एक्सरसाइज करे, वो योगा करे और वो अपना खुद का ध्यान रखे, अपनी हेल्थ का ध्यान रखे, तो अपन बीमारियों से बच बच सकते हैं। और कई बार कई बीमारियाँ अगर हम जब बहुत ज़्यादा बढ़ती है तब डॉक्टर के पास भी जाते हैं, तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें कोई भी परेशानी हो तो हम जितना जल्दी अगर डॉक्टर के पास जाएँगे तो उतना जल्दी ठीक होंगे। तो मेरी यही सब लोगों से राय है कि अपना इस ये बीमारी का जो दौर चल रहा है तो उसमें बाहर भीड़ भाड़ में न जाएँ, अपनी केयर करें और मास्क का ये प्रयोग करें। अभी हम कई जगह गाँव में कैंप्स में जा रहे हैं तो वहाँ लोगों में देखते हैं जो मास्क नहीं लगा रहे, बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे, तो ये बहुत ही ये आने वाले वक्त के लिए सही नहीं है और बीमारी को बढ़ाएगा। तो सभी जने ये सब चीजों का ध्यान रखें, अपनी अपनी हेल्थ का ध्यान रखें।
फिट उदयपुर प्रोग्राम में हमारे मेहमान थे Dr Harun Rashid.